Good evening everyone. आज करते हैं ENERGY FOR MUSCLE CONTRACTION। Now what is energy? Energy is capacity to do work, right? हम यही ऐसे डिफाइन करते हैं ना। तो काम करने की क्षमता जो है, कैपेसिटी को हम एनर्जी बोलते हैं। अब यहाँ पे वर्क डन क्या हो रहा है? यहाँ पे वर्क डन हो रहा है muscle contraction, right? Now see what happens is, किसी भी अपने जो सेल में जो एनर्जी है वो किस फॉर्म में प्रोड्यूस होती है? एटीपी की फॉर्म में प्रोड्यूस होती है। यानी कि सेल केवल एटीपी को यूज़ कर सकता है for you know, you know doing any work. तो अब जो प्राइमरी प्रिंसिपल है सेल का वो है एटीपी स्टोर करना, ठीक है। यानी कि जो सेल है इस एटीपी का सिंथेसाइज करता है, ठीक है। और एनर्जी प्रोडक्शन के लिए क्या चाहिए? फूड चाहिए। और यहाँ पर सेल में, मसल सेल में जो फूड है वो किस फॉर्म में अवेलेबल है? वो है ग्लाइकोजन की फॉर्म में या फिर फैटी एसिड की फॉर्म में, ठीक है। अब क्या होता है, फूड का ऑक्सीडेशन होता है to produce energy in the form of ATP. और ये ऑक्सीजन जो है सेल को कहाँ से मिलता है? वो हीमोग्लोबिन से मिलता है। प्लस मसल में एक और प्रोटीन है मायोग्लोबिन, ये मायोग्लोबिन भी ऑक्सीजन को ट्रैप करके रखता है। बट ये मायोग्लोबिन वाला सोर्स कब यूज़ होता है? जब बहुत ज़्यादा ही रिगरस एक्सरसाइज या स्ट्रेनियस एक्सरसाइज की जाती है, तब जो है ये मायोग्लोबिन से ऑक्सीजन एक्सट्रैक्ट किया जाता है और फूड को ब्रेक डाउन करके एटीपी में प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। यानी कि मसल कॉन्ट्रैक्शन के लिए तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। पहला है एटीपी, दूसरा है फूड, तीसरा है सोर्स ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। नाउ अब क्या होता है कि इनिशियली जब मायोसिन के हेड में एक प्रोटीन है जिसको कहते हैं मायोसिन एटीपीएस, और ये मायोसिन एटीपीएस क्या करेगा कि मस, मसल सेल में एनर्जी किस फॉर्म में स्टोर कर रखी है? एटीपी की फॉर्म में। तो ये मायोसिन एटीपीएस क्या करेगा कि एटीपी के का जो हाइड्रोलिसिस करता है myosin ATPase to produce ADP and energy.
ठीक है, और ये एनर्जी जो है ये मसल को कॉन्ट्रैक्ट करती है। तो ये जो एटीपी स्टोर है वो देखा जाए तो इनिशियल जो टेन कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं ना, तब तक ही ये एटीपी का स्टोर यूज होता है, यूज स्टोर्ड एटीपी वो यूज़ हो पाती है। उसके बाद ये एटीपी जो है ये ख़त्म हो जाती है। ये जो एडीपी है, इस एडीपी को का बार बार इसके साथ जो है फॉस्फेट जो should be attach to again reconvert into ATP, यानी कि एडीपी को एडी एडीपी को फिर से रिचार्ज किया जाता है into ATP with the help of this phosphate. इसके लिए क्या होता है, इस रिचार्ज के लिए मसल सेल में एक कंपाउंड है नोन एज क्रिएटिन फॉस्फेट, ये हाई एनर्जी फॉस्फेट के साथ अटैच्ड है। क्रिएटिन फॉस्फेट क्या करेगा, अपना फॉस्फेट इसको डोनेट कर देता है to convert this ADP into ATP, so that continuous supply of ATP is maintained for muscle contraction. ठीक है, तो इस तरह के जो store store you can say storages है ना, जो कि uh, जो serve which serves as reservoir, creatine phosphate is one such example. So इस तरह के जो सब्सटेंसेस हैं जो कि एक रिजर्वायर का काम करते हैं of high energy phosphate bonds, इस तरह के रिजर्वायर को बोलते हैं फॉस्फाजी। ठीक है, नाउ अगर आप देखा जाए ये जो फॉस्फोक्रिएटिन है, आ, ये ये जो फॉस्फोक्रिएटिन है, क्रिएटिन फॉस्फेट है, ये भी क्या करता है कि ये भी अगले पाँच से दस सेकंड में डिप्लीट हो जाता है, यानी कि उसके बाद जो है एटीपी रिचार्ज होना बंद हो जाता है और अराउंड फर्स्ट पहले मिनट ऑफ मसल CONTRACTION में सेवेंटी परसेंट जो स्टोर्ड ENERGY है वो यूज़ हो जाती है। ठीक है, अब जो है क्या होता है नेक्स्ट में कि जो फूड मटेरियल है, फूड के मटेरियल यहाँ पर क्या है, ग्लाइकोजन है या फैटी एसिड है। इस ग्लाइकोजन और फैटी एसिड को ग्लूकोज में कन्वर्ट किया जाता है और ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होता है to get to produce ATP. यानी कि पहले क्या होता है, एरोबिक रेस्पिरेशन होता है ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, और ये जो है एटीपी रीजनरेट होते हैं और अगेन एटीपी को फिर से यूज़ किया जाता है फॉर MUSCLE CONTRACTION। ठीक है, अब ये जो ऑक्सीजन है, ये मैंने पहले ही बताया था कि कौन ऑक्सीजन जो है सोर्स ऑफ ऑक्सीजन क्या है, सोर्स ऑफ ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन है या मायोग्लोबिन है। अब जो है ये हीमोग्लोबिन और मायोग्लोबिन के जो सोर्सेज हैं वो डिप्लीट हो जाते हैं, यानी कि ऑक्सीजन भी जो है ख़त्म हो जाता है। अब जब ऑक्सीजन ख़त्म हो गया तो एटीपी प्रोड्यूस नहीं होता, तो ये जो फूड मटेरियल है इसका अनएरोबिक रेस्पिरेशन होता है, यानी कि एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में एनर्जी जो है वो प्रोड्यूस की जाती है।
ठीक है, तो अब जिस फूड मटेरियल का अनारोबिक रेस्पिरेशन होता है तो एनर्जी के साथ साथ क्या प्रोड्यूस होता है, एनर्जी के साथ साथ लैक्टिक एसिड भी प्रोड्यूस होती है। अब क्या होता है कि ये जो लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस हुई है as a result of anaerobic respiration, इसका कुछ हिस्सा लैक्टिक एसिड का मसल में ही, you know relaxing muscle में ही री एंटर कर जाता है and it is being converted into glycogen, right. अब ये जो है बाकी जो मेजर हिस्सा है लैक्टिक एसिड का वो जो है ब्लड में रिलीज किया जाता है, और ब्लड से ये लैक्टिक एसिड कहाँ जाती है, ये जाती है लिवर में। लिवर में क्या होता है कि जो one fifth of lactic acid है that is being converted into carbon dioxide, water and energy, और जो four fifth of lactic acid है that lactic acid if you see it is being converted into glycogen with the help of this energy which is produced. ठीक है, अब ये जो ग्लाइकोजन है ये लिवर में स्टोर करके रखा जाता है, उसके बाद इस ग्लाइकोजन को रिलीज किया जाता है ब्लड में in the form of glucose, right. And this glucose again if you see it enters, it reaches the muscle cell और मसल में इसको फिर से ग्लाइकोजन में कन्वर्ट किया जाता है, राइट। और ये इसी इस ग्लाइकोजन का जब अगेन फिर से अनएरोबिक रेस्पिरेशन होगा it will be converted into lactic acid. Again ये लैक्टिक एसिड जो है फिर से कुछ पार्ट जिसका मसल में यूज़ हो जाएगा, कुछ पार्ट लिवर में आ जाएगा and it will be recycled back to the blood again. This cycle is known as Cori's cycle. ठीक है, अब आप देखो कि आ, इसके अलावा इफ यू सी जो आ, अब मसल सेल में जो एटीपी प्रोड्यूस हुए हैं, ठीक है, as a result of any of the above process the same ATPs are used to you know regenerate phosphocreatine. ठीक है, फिर से फॉस्फोक्रिएटिन रीजनरेट हो गया और फिर से जो है ये स्टोर किया जाता है मसल सेल में for further usable in further donating phosphate to ADP to get converted into ATP in case of emergency और in case of any need.
राइट। सो इस तरह से अब आप देखो एक बार जस्ट जस्ट, अ, करते हैं, ए, अ, अभी जो हमने किया है वो ये कि इनिशियली अगर आप देखो तो जो है एटीपी यूज़ की जाती है नॉर्मल कंडीशन में, उसका हाइड्रोलिसिस होता है एंड ENERGY IS PRODUCED। उसके बाद जब ये इस एडीपी को, जब एटीपी डिप्लीट हो जाता है तो इस एडीपी को रिचार्ज किया जाता है और इस एडीपी को रिचार्ज किसकी मदद से किया जाता है, क्रिएटिन फॉस्फेट की मदद से किया जाता है, सेकंड स्टेप, और टू प्रोड्यूस एटीपी। ठीक है, थर्ड स्टेप में क्या होता है, जो रिजर्व फूड मटेरियल है उसका ऑक्सीडेशन होता है, एरोबिक रेस्पिरेशन होता है to produce ENERGY in the form of ATP. ठीक है, नेक्स्ट स्टेज क्या होता है कि जो फूड मटेरियल है उसका अनएरोबिक ऑक्सीडेशन होता है और अनएरोबिक ऑक्सीडेशन होने से क्या होता है, ENERGY तो प्रोड्यूस होती है, एटीपी तो प्रोड्यूस होती है, पर इसके साथ साथ क्या प्रोड्यूस होती है, लैक्टिक एसिड। और ये लैक्टिक एसिड नेक्स्ट स्टेप में क्या होती है, this lactic acid is taken to liver और, uh, liver, liver to get converted into glycogen, then it is again brought back to muscle cell in the form of glucose, which is again converted to glycogen and stored in the liver cell. ठीक है, अब जो है, अब सेल में भरपूर मात्रा में एटीपी प्रोड्यूस हो जाता है, तो ये जो क्रिएटिन फॉस्फेट है ना जो यूज़ किया था, उस क्रिएटिन को फिर से एटीपी के साथ जो है, it undergoes chemical reaction again to produce creatine phosphate. So these, so these are the various steps which are, you know, uh, which occurs in a muscle cell for, you know, continuous production of ATP. I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। Thank you very much.